हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं की मराठी पाठ एक, उसका क्वेश्चन आंसर हम देखने वाले हैं, प्रश्न उत्तर, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए बच्चों। और बेल आइकन प्रेस करोगे ना तो आपको थ्री ऑप्शन मिलेगा। तो पहला ऑप्शन रहता है ऑल का, तो आपको ऑल पे क्लिक करना है। उससे क्या होगा, जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी आपके किसी भी सब्जेक्ट का, तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा, तो आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इजीली देख पाओगे। और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना, ठीक है, ताकि उन्हें भी हेल्प मिल जाए। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपके बुक में तो क्वेश्चन नहीं दिया गया है, पर क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है कि मराठी से आपको पहले चैप्टर का क्वेश्चन आएगा ही नहीं, है ना। आपके वर्कबुक में भी ज़रूर क्वेश्चन रहेगा। और यहाँ पे मैं आपके लिए क्वेश्चन आपके लेसन से ही क्वेश्चन दे रही हूँ, ठीक है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, पुढील पद्यांशा आधारे दिलेल्या सूचनानुसार कृती करा। तो अगर आपको इस तरीके से ऑब्जेक्टिव, क्योंकि आपका अभी मान लीजिए कि ऑब्जेक्टिव इस तरीके से पेपर आएगा ना कि आपको आ, मतलब सारे के सारे क्वेश्चन कैसे रहेंगे, ऑब्जेक्टिव रहेंगे, ठीक है। कि गूगल फॉर्म पे होगा तो आपको एक सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो उसी तरीके से है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए, प्रस्तुत प्रार्थनेतून प्रार्थनेतून शाळेविषयी व्यक्त होणारी भावना। तो क्या क्या इस प्रार्थना में क्या कौन सी भावना है, प्रेम है, जिव्हाळा, कृतज्ञता, ये हमने पढ़ा है लेसन में, है ना। और यहाँ पे देखिए आकृति पूर्ण करा, तो इस तरीके से आपको अगर आ जाएगा तो आपको ऊंच अंबरी, इसका क्या होगा, कीर्तिचा कलश, कलश। तो देखिए ऊंच अंबरी मतलब कि हमने देखा था तो कीर्ति कलश जैसे किस कैसे होता है, ऊंच अंबरी मतलब एकदम आकाश पे क्या कीर्ति का कलश जिस तरीके से होता है वैसा होना चाहिए। हमारी कीर्ति बहुत होनी चाहिए, ग्लोरी जो हमारी, हम हमारा जो नेम फेम है वो बहुत ही आकाश तक आसमान छुए ऐसा होना चाहिए। पंख कैसा होना चाहिए, प्रगति के, प्रोग्रेस के, पंख प्रगतीचे। एक ध्यास एक छंद हमने पढ़ा था, कैसा हो हमारा, हमें क्या मिले, एक ध्यास एक छंद। तो एक के साथ आप ये दोनों इसे रिस्क कर सकते हो अगर आपको आता है ऐसा क्वेश्चन। तो कोष्टक पूर्ण करा, तो यहाँ पे आपको ऐसे दे दिया जाएगा और आपको कंप्लीट करना रहेगा। तो शब्द रूप शक्ति, भावरूप भक्ति, नावनेई पैलतिरी, ये तो हमने देखा था पोयम में ही था ये, ठीक है। शब्द रूप क्या मांगा था, शक्ति मांगा था, भाव रूप भक्ति मांगा था, नावनेई पैलतिरी, है ना। चौकट पूर्ण करा, प्रस्तुत कवितेतील गुण, तो कौन सा हमें कौन कौन सा गुण हमने देखा था प्रार्थना में, क्या लिखा था कि हमें गुण कौन कौन सा मिले, तो नीतिमंत, बुद्धिमंत, कलागुणी, हमें नीतिमंत हो हम, बुद्धिमंत हो और कलागुणी हो, है ना। तो ये कविता में हमने देखा हुआ है।
योग्य शब्द निवडून रिकाम्या जागा भरा। तो यहाँ पे क्या है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है आपको, फिलिंग द ब्लैंक्स। तो जो आपके आपका जो यहाँ पे कविता है, जो आपने पढ़ा प्रार्थना पहला लेसन, उसी का आपको यहाँ पे लाइन दिया जाएगा और क्या उसके बाद आएगा वही आपको भरना है। नमस्कार माझ्या ज्ञान मंदिरा, क्या आएगा यहाँ पे, क्या आपको फिलअप करना है, ज्ञान मंदिरा। और पंख दे चिमण पाखरा, तो उसके पहले क्या आएगा, प्रगतिचे। हमने ऊपर में देखा पंख के पहले क्या आएगा, प्रगतिचे पंख। नावा नई डैश दया सागरा, तो आपको क्या करना है, पहले तीरी। अगर आपको ऑप्शन आ जाएगा तो आपको इस तरीके से लिखना है, ठीक है। ये नाव है, ठीक है, जो नवा है ये नाव लिखना है आपको, एक मिनट, ऐसे नाव ऐसे लिखा रहेगा। और यहाँ पे कड़स जाए उन चंबरा, तो इसके पहले आपको कीर्तिचा फिलअप करना रहेगा। अगर ऑप्शन और कुछ दे दिया तो आपको यही लगाना है, ऑप्शन राइट ऑप्शन यही है, क्योंकि हमने कविता में पढ़ा है। माझा अभ्यास व्याकरण, यहाँ पे कुछ व्याकरण के बारे में देख लेते हैं। कवितेतील समानार्थी शब्द शोधून लिहा। तो कविता में कई सारे शब्द हैं, उसके समानार्थी शब्द देखने में सिनोनिम्स। तो देउड़, देउड़ का क्या होगा, मंदिर, ठीक है, या फिर मंदिर दे दिया गया तो उसको आपको देउड़ लिखना रहेगा। पक्षी, तो उसका समानार्थी शब्द होगा खग। संपत्ति, दौलत। खालील शब्दांचे लिंग ओळखा। तो देखते हैं, जो शक्ति है, गुण है, सत्य है, कड़स है, सागर है, प्रार्थना है, तो ये स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या नपुंसकलिंग है। तो यहाँ पे हमने देखा शक्ति क्या है, स्त्रीलिंग, गुण क्या है, नपुंसकलिंग, सत्य भी नपुंसकलिंग, कड़स ये भी नपुंसकलिंग, सागर नपुंसकलिंग है, ठीक है, और प्रार्थना क्या है, स्त्रीलिंग है। खाली शब्दांचे वचन बदला, तो वचन बदला किस तरीके से वचन, तो आपने पढ़ा हिंदी में भी है ये सारी चीज़ें। पाखरू, इसका क्या होगा, पाखरे। पंख, पंख, मंदिर, मंदिर, वही रहेगा। माझे मत, अपना मत देना है यहाँ पे। तुम्हाला शाळेत जाणे जाणे गरजेचे गरजेचे का वाटते, थोडक्यात लिहा। सो शाळा आपल्याला घडवते, त्यामुळे शाळेत जाणे अत्यंत आवश्यक आहे। तो हमें स्कूल जाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे लिखा गया कि तुम्हें स्कूल जाने का क्या गरज है, क्यों ज़रूरी है, मतलब क्यों ज़रूरी है शाळा जाना, स्कूल जाना, तो हमें बताया गया बहुत ज़रूरी है। शाळेत आपली अक्षरांशी शब्दांशी ओळख होते, आपल्यावर चांगले संस्कार घडतात, तसेच आपल्याला विविध विषयांचे ज्ञान शाळेत मिळ मिळते, म्हणून शाळेत जाणे जाणे गरजेचे आहे। इसलिए हमें वहाँ पे जाना बहुत ज़रूरी है। हमें अलग अलग प्रकार के जो विषय होते हैं उन सब के बारे में नॉलेज मिलती है। तुम्हाला कोणता विषय आवडतो का, तुम्हारा कौन तुम्हें कौन सा विषय पढ़ना अच्छा लगता है, कौन सा फेवरेट विषय है। माझा आवडता विषय Marathi आहे। त्यात विविध कविता असतात, आपल्या मनावर घडणारे संस्कार घडवणारे धडे पाठ असतात, तसेच भाषेतील गोडवा वाढवणारी असतात, म्हणून मला हा विषय आवडतो। ओके बच्चों, तो ये सब आपको इस तरीके से लिखना है, अगर आ जाएगा आपको तो। कवितेचा भावार्थ लिहा। नमस्कार माझ्या या ज्ञान मंदिरा सत्यम शिवम सुंदरा, तो इसका मतलब आपको बताना है Marathi में।
तो ज्ञानाचे मंदिर असलेल्या आमच्या शाळेला आमचे वंदना आहे। आमची शाळा सत्य, शिव व सुंदर या मूल्याचे भंडार आहे, है ना। कविता सं संबंधी त्या खा त्याखालील दिलेल्या मुद्द्यांना अनुसरून कृती सोडवा। तो यहाँ पे देखिए, हमने पढ़ा था कि इसके कवि कौन है, ये जो प्रार्थना कविता है उसे किसने लिखा है, तो इसके कवि हैं जगदीश खेबुड़कर, हमने उनके बारे में पढ़ा था, ठीक है। प्रस्तुत कवितेचे कवि, प्रस्तुत कविता के कवि कौन है, जगदीश खेबुड़कर। प्रस्तुत कवितेचे विषय सो प्रेम, जिव्हाळा, कृतज्ञता। विषय जो कविता का विषय है जो लिखा गया है वो प्रेम, जिव्हाळा एंड कृतज्ञता, ठीक है। पुढील शब्दांचे अर्थ लिहा। भाव इस मतलब शब्द का अर्थ लिखना है, तो भाव का भावना, ध्यास ओढ, प्रगति भरभराट, ज्ञान मंदिर ज्ञानाची दौलत, कीर्ति प्रसिद्धि, आवड गोडी। तो इन सब का मराठी में आपको ऐसे ही लिखना रहेगा अर्थ, ठीक है। अगर आपको दे दिया गया तो मान लीजिए कि आपको क्वेश्चन ऐसे ही आ गया कि इसका अर्थ लिखिए भाव का, और उसमें तीन चार ऑप्शन दे दिया, तो आपको जो ऑप्शन सही रहेगा वही लिखना है, ठीक है। तो ऐसे याद रखिए इसको। प्रस्तुत कविता आवडण्याचे वा न आवडण्याचे कारण लिहा। प्रस्तुत कविता मला आवडण्याचे कारण की शाळेला नमस्कार करून मला शब्दरूपी शक्ती मागू शकते। ईश्वराकडे प्रार्थना केल्याने आपण शिकून खूप मोठू मोठ होऊ व आमच्या देशाचे नाव जगा सगळीकडे पसरवू शकतो, म्हणून मला ही कविता आवडते। तो यहाँ पे लिखा गया है प्रस्तुत कविता जो है, ये कविता जो है प्रार्थना, ये आपको अच्छा लगता है या नहीं अच्छा लगता है तो उसका कारण लिखो। अच्छा लगता है तो भी कारण लिखो, नहीं अच्छा लगता है तो भी कारण लिखो। तो ये अच्छा लगता है क्यों? क्योंकि इसमें क्या कर रहे हैं, जो शाळा स्कूल है उसको नमस्कार कर रहे हैं, शब्द रूपी शक्ति मांग रहे हैं, ईश्वर की प्रार्थना कर रहे हैं, ठीक है। इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। और क्या होता है, देश का नाम करना है किस तरीके से वो लिखा हुआ है, ये इसलिए मुझे अच्छा लगता है, ठीक है। ओके बच्चों, तो चलिए आप एक एक करके सारे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पे देखिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप एक एक करके। आई होप कि आपको समझ में आया होगा लेसन, क्योंकि आपकी बुक में क्वेश्चन आंसर नहीं दिया गया है तो आप यहाँ से क्वेश्चन आंसर लिख लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम में तो क्वेश्चन आंसर आने ही वाला है ना।
तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए।